सबी दोस्तों को मेरा नमस्कार स्वाकत है आपके अपने चैनल ज्यानदी फिंदी चैनल पर तो डियर फ्रेंज एक अच्सी खबर आ रही है स्वेंग साहता सम्हों की महलाओं के लिए कि क्या है यहों आप जो फसल देख रहे हैं इस खेत में तो यहों कहां उगाई जा रही ह और यहों किसके लिए उगाई जा रही है तो इस वीडियो में आपको में सब कुछ बताने वाला हूँ तो इसमें जिले में जो आगनवाडी केंदर होंगे इन पर यहों फसल उगाई जा रही है यहों काफी अच्छी खबर है जो 1237 आगनवाडी केंदर हैं उनके लिए सायता महिलाओं के लिए तो आपको एक अच्छा मौका है यहां पर रोजगार प्राप्ट करने का तो किन के लिए यहां पर सबजियां उगा रही है और यहां पर क्या इन खेतुम उगा रही है इस वीडियो के माध्यम से में आपको सब कुछ बदाने वाला हूं अगर आप हम पुष्टा आहार विभाग ने पोसन वाटिका विक्सित करने का जो खाका है वो तयार कर लिया है तो इन वाटिकाओं में हरी सबजी और फलदार वरक्सों के फिड़ रोपित किया जाएंगे यानि कि जो यहां पर फिड़ दिखाय जा रहा है खेत दिखाय जा रहा है इस वीडियो में यह भी आपको बताने वाला हूं तो इसमें बात करते हैं जिले के 3410 आगनवाडी केंद रहें जिसके तहत पहले चरण में 1237 केंद रूपर पोसन वाटिका बनाई जाएगी इन पोसन वाटिकों का निर्मान बाल विकास एंव पुष्टा आहर के अलावा आज द्यान विभाग की ओर से सबजी और फलों के वरक्स लगाने पड़ेंगे और इसमें पोसन वाटिका में सबजी वाटिकों कुपोसित बच्चों और गर्वती महलाओं को उपलब्द कराए जाएंगे जिहां फ्रेंस यह काफी अच्छी खबर है जो कुपोसित बच्चे हो होंगे और जो यहां पर गर्वती महलाएं होंगी तो उनके लिए यहां फसल त्यार की जा रही है स्वेंग साहता समु की महलाओं के द्वारा जो बच्चे कोपोसित के सिकार बन जाते हैं और जो महलाएं गर्वती हैं तो उनके लिए काफी अच्छी खबर है यहां पर तो और सहजन, पालक, हरी सबजी, टमाटर, अमरूद और स्वयवीन सहित अन्य हरी सबजियां यहाँ पर उगाई जाएंगी और पौधे लगाकर भी इन्हें विक्सित किया जाएगा और चार वर्स कम हो तो हुआ कुपोशन पर अब भी 21,000 बच्चे यानि कि इसमें जो होगा आपका चार वर्स कम तो हुआ कुपोशन चार वर्स से कम हुआ पर 21,000 कुपोशित बच्चे अभी भी हमारे देश में हैं तो उनके कुपोशन को कम करने के लिए उन्हें स्वस्त बनाने के लिए यहाँ पर सरकार योजना सला रही है जिसमें 2018 में जो देख सकते हैं आप इतने बच्चे यहाँ पर कुपोशित थे जो इतने बच्चे ठीक हो गए हैं तो यह काफी अच्छी खबर कहे जाएं, 2021 की बात करें तो 21,254 बच्ची यहाँ पर कुपोसित थे, जो कि 1722 बच्ची अभी भी यहाँ पर हैं, तो इसके लिए सरकार काफी कुछ कर रही है, इन कुपोसित बच्चों के लिए, और पहले चरण में 1237 कुपोसित, कुपोसन वा योजना त्यार कर लेगी है, और इसमें सरकार जल्द ही इसमें यहाँ काम सुरू करने वाली है, तो वाटिका के फलदार और हरी सबजी वाले पौधे रोपित किये जाएंगे, आगनवारी स्वेंग साता समू की महलाएं वाटिका को त्यार करेंगी, जी हाँ फ्रेंस, जो जरूर कर लेजिए, और इस वीडियो को सब्सक्राइब, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए, तो मिलते हैं इसी तरह की नई टॉपिक और नई वीडियो के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाजत, थेंक यू, बाई बाई, टेक केर